Ministry of Science and Technology Government of India डाइट मिन्स कि भारत सरकार की एक कंपनी जो की Council of Scientific and Industrial Research जो की CSIR है यहां से एक Apprenticep का Opportunity निकल के सामने आ है ITI Candidates, Diploma Candidates और B.Tech चात्रों के लिए इस पूरी डिटेल नोटिफिकेशन को लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं और जो भी उमिद्वार होंगे, जो भी Candidate होंगे चाहें तो इस form को fill up कर सकते हैं बिना fees के इस पूरी PDF का जो है आपको notification टेलिग्राम ग्रूप में मिल जाएगा description में आपको link मिलेगा तो यहां पर आप देख पाओगे कि advertisement जो दिया गया है apprenticeship के लिए सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह जो है एक साल की आपकी training होगी चाहें तो आइटी आई की बात करें डिप्लोमा या फिर डिग्री वालों के तो डिग्री वालों के बात करेंगे तो mechanical engineering का देखिएगा दो वेकिंशी दिया गया है chemical का दो है फिर यहां पर अगर हम बात करेंगे डिप्लोमा वालों का तो mechanical engineering से दो है chemical से दो है और electrical engineering से दो है इस टाइपन की बात करेंगे तो बीटेक वालों को electrician से यहां पर चार है filter से यहां तीन है मैंसों से यहां पर चार है plumber से च्छह है welder से तीन है और यहां पर ट्रेडवालों के लिए यहां पर दस टोटल पोस्ट अब लेबल है पोस्ट कोड देखिए यह जो है आपका पोस्ट कोड है यह वाला लाइन ठीक है तो अगर आप माले यह सब्सक्राइब करना है और कैसे करना है तो सबसे अच्छा यहां पर दे दिया गया है बहुत सांदार तरीका है जो कि मेल के मांद्यम साब सेंड कर सकते हो और यह जो कि क्या मेल करना है भी तो आपको एक फॉर्म में यहां पर दिखा देता हूं उसी फॉर्म में आपको भर लेना है जैसे कि आप यह आपका नाम है यहां पर यहां पर यहां पर आपको इस फॉर्म को भर लेना है इस फॉर्म को पूरा फोटो टो यहां पर बढातेना है और पीडिएफ के रूप में और यहां पर आपको mail कर देना है ठीक है तो देख लिए यहां पर mail की ID यह है rpbdhrneist.gmail.com यहां पर आपको send कर देना है और देख पा रहे होंगे fill the format and send the scan copy to mail ठीक है चलिए अब दीखिए यहां पर और बता देते हैं कि आप जो mail कीजिएगा तो उसमें जो subject होगा ठीक है आप mail करते हैं तो इसे लेता है टू तो वाले में तो यह दे दीजिएगा यह वाला mail ID उसमाद होता है subject तो subject में आपको क्या लिखना है write the advertisement number and post number in subject of email अब यहां पर आपको subject में लिखना है advertisement number तो advertisement number ऐसे लिख दीजिएगा क्या है मैं आप बता देना चाहता हूं देखिए यह वाला पाटा को लिखना है हम बात कर लेने वाले हैं कि आप अगर हाथ से भर के भेशते हो या incomplete भेशते हो तो आपका form accept नहीं होगा उसके बाद जो diploma के छाद रहें वह नैट्स डाट मिन्स की mhrdnet.in पर ज़रूर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे और इसका description में भी आपको लिंक मिल जाएगा फॉन अपने फॉन से आप कैसे करोगे चलिए अब यहां पर हम बात करेंगे कि रेगुलर मोड को उसमें जो किये होंगे वही सिर्फ इलिजिबल होंगे और डिस्टेंस वाले इलिजिबल नहीं होगे और इजिनल टेश्ट्रोमियल जो भी है वह आपको डेट ऑफ इंटर्विू के टाइम में आप जब इंटर्विव के लिए आपको बलाये जागा उस टाइम में आपको ये देना होगा यह सारे डॉकुमेट्स और वाले ले करके जाने पड़ेंगे जा फिर डॉकुमेंट्स वरिफिकेशन के टाइम भी इन जी जो कहाँ सकता ठीक है असाम में आपको जाना पड़ेगा इंटर्व्यू देने के लिए और उसके बद देख पाईएगा जो भी डिटेल से डेट और टाइम का वह आपको वेबसाइट में मिल जागा जो भी स्टार्ट के यहां से विडियो और उसी वेबसाइट पर आपको देखने के मिल ज चाहते हैं उनके लिए 26 साल रखा गया है 18 से 24 रखा गया है टेकनीशियन वालों डिप्लोमा वालों के लिए और रिलक्सिस्ट रूस जो है अपलिकेबल होगा यहां पर तो यहां पर जैसे कि 23 साल जनरल के लिए तो इसमें जोड़े तीन साल ओबिसी का हो जागा इसमें ज जो जिनका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है वो अपलाए ना करें यह दे दिया गया आपके ठीक है तो देखिए इस फॉर्म को आपकी इच्छा आप चाहो तो फॉर्म फील अप कर सकते हैं आपको इस टाइप अगर भी मिल रहा है चाहें तो कर सकते हैं कुछ नहीं कर रह होगे और वहां की सब का भी होने वाला है आप लोग जरू चेक आउट कीजिए चैनल पर हम नेक वीडियो बढ़ाया था तो चलिए साथ है आज के लिए इतना ही इस तरह की लेटर्स जॉब और अप्डेट्स पारने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलेगा आज लेतना ही आपका बहुत बहुत धन्याद